गुड इमनिंग, यू और हाली वेलकम टू परफेक्ट चिल्डरेन एकडमी नमस्कार साथियों परफेक्ट चिल्डरेन एकडमी पे आपका हर्दिक स्वागत है आज हम लोग मर्कोलाजी और प्लॉरिंग प्लांट के सीरीज में आज हम कैरोला की बात करेंगे, हम देखेंगे कि ये कैरोला कैसे हमारा एपेटेलस है पाली पेटेलस है या गैमोड पेटेलस है पेटेलोयट क्या है और पाली फिल्नस क्या है गैमोड फिल्नस क्या है और हम यह भी जानेंगे कि regular polypetalus, irregular polypetalus और इस तरह से regular gamut petalus और irregular gamut petalus इन सारी चीजों को हम वक्षोवी समझने की कोशिस करेंगे तो आए और इसको हम बिल्कुल विर्फली और ट्रिकली समझेंगे जिसके माध्धम से example और उसके types बिल्कुल दिमाग में set होने वाले है तो इन सारी चीजों के लिए आप lecture के आन तक बने रही है आए हम सीधे चलते हैं कैरोला हम जानते हैं कि यह जो हमारा कैरोला है जिसको हम दल पूंज कहते हैं दल पूंज तो देखें इसके नाम से यह इसपस्ट है दल और पूंज यानि दल का पूंज यानि दलों का समूँ तो इसकी unit क्या हो जाएगी? यूनिट हमारी हो जाएगी petals जिस तरह से हम लोगों ने petal इसकी unit है कैलिक्स में देखा था कि उसकी unit sepal होती है उसी तरह से जब कई petal petal का मतलब डल कई डल जब आपस में मिल जाते हैं तो उनके पूंज को हम डल पूंज या कैरोला कहते हैं अब हम लोग यह देखेंगे कि यह कैरोला का रंग कैसा होता है generally आप जानते हैं कि यह कैरोला जो है हमारे फूल का दूसरा चक्र होता है आपने कैलिक्स को देखा था कि वो फ्लोरल पार्ट का पहला सबसे पहला चक्र था और सेपल के मिलने से वो कैलिक्स बना हुआ था यही वाहया दल पुंज बना हुआ था ठीक इसी तरह से यह एक फूल का second horn होता है दूसरा चक्र होता है जो दलों के मिलने से बनता है इसलिए इसको हम petal कहते हैं और इसको मिला करके जब बनेगा तो कैरोला या दलपुंच कहलाता है अब हम देखेंगे यह जो हमारा दलपुंच है यह कैसा होता है दलपुंच को हम जानते है कि देखने पर outwardly अब देखेंगे किसी भी floor को तो काफी यह रंगीन आकरसक भड़तीला चम्कीला पार्ट होता है यह दलपुंच अब यह इसके अंदर यह रंग क्यों ऐसा है तो आप देखेंगे यह नथोसाइणिन थोसाइनिन थोसाइनिन कारोटिनोट कारोटिनोट कुरुम प्रीजर थीच प्रीजर इस तह रह कि आप देखेंगे कि यह water soluble pigment पाय जाते हैं इसलिए आप देखते हैं इसको crush करके रंग निकाला जाता है और उस रंग का यूज खोली खेलने या निकारियों में उपियों में लाय जाता है तो यह हमारा इसके काणिया जो है पेटल इस तरह का दिखाई देता है निरंगी भड किला छम किला दिखाई देता है अब हम petals को देखेंगे यह petals busm ऐसे ही जिसमें यह पेटल जो है पाया ही नहीं जाएगा मुछ ऐसे होंगे जिसमेेंravat tvn होंगे और कुछ होँगे गेम om petalus होंगे तो इन सभीके बारे में हम लोग एकComepod करनेंगे आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर इसमें पेटल नहीं है इसको हम एप एपटैलस एपटैलस कहेंगे यानि ऐसे पूष जिसमें पेटल महीं होते हैं जैसे आप देखेंगे एपटैलस में फोदर फोदर जीला मेजर यह ऐसा फ्लावर है जिसके अंदर पेटल्स नहीं पाय जाते हैं यह है विट चै जीया जीयल फैमिली के अंदर यह पाय जाता है इसमें आप देखेंगे कि पेटल्स नहीं पाय जाते हैं ठीक अब हम चलते हैं कुछ में हम देखेंगे कि यह पेटल जो है रंगीन जिस तरह से हमने देखा था कि कैलिक्स में देखा था कि जब वही कैलिक्स रंगीन हो जाता है तो उसको हम लोगों ने सेपरलॉइड कहा था अब यहां हम देखते हैं कि यह क्या है हमारा पेटर लॉइड है पेटर लॉइड यह रंगीन ना हो करके यदि हारा हो गया हारा हो गया तो हमारा क्या हो जाएगा यह पेटर लोयट कहलाता है तो यह बात हम लोगों ने जाना अब हम लोग यह भी देखेंगे किस तरह से कैलिक्स के ही तरह से यह भी डेशी डूऊज या काडिकस या पर्सिस्टन्ट होता है जैसे हम काडिकस की बात करें परड़ पाती की caducus caducus में हम देखेंगे तो grape wine की बात करेंगे अंगूर की बेल grape wine में देखेंगे तो caducus होता है deciduous तो कम ही पहे जाता है लेकिन persistent persistent यानि चीर लगन चीर लगन में आप देखोगे तो hither ये नाम का plant है जिसमें persistent पहे जाता है तो ये तो रहा हमारा epipetalus, petaloid और इसके nature carducus या deciduous या persistent की बात हमने की अब हम लोग बात करेंगे कि ये हमारा polypetalus और gamopetalus क्या है और किस तरह से इसके अंतरगत ये चीजे पाई जाती हैं तो आईए सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमारा ये पिटल है ये पाली पिटलस हो सकता है यानि जो हमारा ये फिटल है ये फिटल दो तरह के होंगे एक हमारा होगा पाली पिटल पाली पिटलस पाली पिटलस पाली पिटलस की बात करेंगे हम और दूसरी बात करेंगे हम गैमो पेटेलस गैमो पेटेलस तो ये दो चीजे निकल के आएंगी फिर हम देखेंगे कि इस पाली पेटेलस में भी दो चीजे निकल करके आती है एक रेगुलर आएगा रेगुलर पाली पेटेलस रेगुलर की बात हम करेंगे और दूसरा हम बात करेंगे इर्रेगुलर की बात करेंगे इर्रेगुलर इर्रेगुलर पाली पेटेलस ठीक इसी तरह से जब हम गैमो पेटेलस में जाएंगे तो यहां भी रेगुलर पाली पेटेलस रेगुलर और इर्रेगुलर की बात करेंग इर रेगुलर तो देखें यह रेगुलर और इर्रेगुलर पाली पेटालास दो पार्ट में यानि रेगुलर पाली पेटालास और इर्रेगुलर पाली पेटालास इसी तरह से गैमो पेटालास दो पार्ट में रेगुलर पाली पेटालास और इर्रेगुलर गैमो पेटालास इनको हम एक-एक को करके देखते हैं और बिल्कुल एकजामपल और ट्रिक याद करने की इसके टाइपस को हम यहाँ पे देखते हैं तो आएए सबसे पहले हम देखते हैं हम पाली पेटलस में रेगुलर को लेते हैं आए रेगुलर को देखेंगे फिर हम इर रेगुलर को देखेंगे अब देखें जो हमारा पाली पेटलस है पाली पेटलस का मतलब आप जानते हो कि ऐसा फ्लावर जिसके पेटल जो है फ्री होते हैं अलग अलग होते हैं पिर्थक डली होते हैं उनको हम पाली पेटलस कहते है और ये पाली प्रेलस भी दो तरह के हैं कुछ regular होंगे कुछ irregular होंगे तो आए सबसे पहले हम regular को देखते हैं और regular कितने प्रकार का होता है और उसका example क्या है उसको एक हम trick बताते हैं जिसके मादधम से बड़े आसानी से आप उसके example और type को आसानी से याद कर पाएंगे तो आई देखते हैं वो trick क्या है border broader broader pull cross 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 करो broader pull पूल क्रास करो अब हम लोग देखेंगे कि ब्रॉडर पूल क्रास करो इसी से हम सारी चीजों को याद कर पाएंगे तो देखें इसी में हम regular पॉली पेटल इसकी बात करेंगे ये बात आपको याद हो गई ब्रॉडर चौड़ा broader पूल क्रास करो चौड़े पूल को क्रास करो इसी के अंदर हमारा टाइप्स और एक्जामपल सब कुछ नहीं थे तो आईए हम एक एक को करके देखते हैं सबसे पहले हमने यहाँ वी आर से यूज किया है देखें ब्रैसिका ब्रैसिका कमपैस्टिस बी आर से हो जाएगा हमारा ब्रैसिका कमपैस्टिस कमपैस्टिस यानि सर्षो ठीक है और दी से हमारा हो जाएगा डाइ अन्थस डाइ अन्थस ठीक और आर से हो जायेगा रोज तो ये हमारे हो गए एक जामपल ठीक है और पूल से हो गए हमारा पाली पेटैलस उनसे क्या हो गए भाई पाली पेटैलस ठीक कितनी बात आफ समझ गए अब हम आते हैं क्रास से हम याद करेंगे क्रूसिफेरी क्रास हम क्या आत करेंगे भाई क्रूसिफेरी क्रूसिफेरी या ब्रैसिकेसी भी इसको कहते हैं आप जानते हो और सी ए से हमारा हो ची आर से हो जाएगा कैरियो फिलेसी कैरियो कैरियो फिल्लस कैरियो फिल्लस कैरियो फिल्लसिया तो इस तरह से हम बड़े असानी से याद कर पाएंगे कि पहला जो हमारा टाइप है यानि बॉर्डर पूल क्रास करो से हमारा इसके अंदर कौन से टाइपस है और इसके एक्जम्पल क्या है उसको हमने वक्षोवी याद कर लिया पहला हम लेते हैं कुरूसी फार्म तो आप देखेंगे कुरूसी फार्म में इस तरह करोला सेट होते है कि मानो वो क्रास जैसे सर्चना इस तरह से बनाते हों जैसे देखें कुरूसी फार्म का हमने यहां पे एक्जम्पल दिया है ब्रेसी का कंपैस्टिस ब्रेसी का कंपैस्टिस में आप क्या देखते हों कि जो उसके फूल होंगे वो इस तरह से व्यवस्थित हो जाते हैं ठीक है आप देखेंगे तो ये फूल जो है इस तरह से लग जाते हैं कि मानों ये क्रास कर रहे हो एक दूसरे को क्रास कर रहे हो ठीक है तो आप देखें इस तरह से क्रास जैसी सरचना बन रही है तो इसलिए इसको हम कुरूसी फार्म कहते हैं यानि कुरूसी फार्म टाइप आप कैरोला इसमें आप क्या देखते हो ब्रेसिका कैमप्रेश्टिस में देखते हैं कुरूसी फेरी के मेंब्रों में इस तरह क और एक चीजा जो धन र हखाइं किर नीचे का पाट दिख रहान है और यह उपर का दिख रहा है ये दो चीजे ये नीचे का इसको कहते हैं नंखर नंखर यहां एक बाहन हैं that पर सब होता है इसकते ओर उस्फीजा मत प्ष। इसमें है यह नंखर है इसको खला केते हैं और यह जो चावना Hungarian पार्ड़ा जो ने हो पाले हैं गरते देशोना है इसको ने कहते हैं तो यह है हमारा फूर्य फॉर्म यानि प्रूसिफेरी आन ran human बॉर्डर में सब्दलिया है ब्रेसिका कंपेस्टिस तो यह हमारे समझ से यह बड़े आसानी से आपको याद हो जाएंगे और आप देख रहे हैं कि इसमें चार जो है पिटल होते हैं फोर पिटल इसके अंतरकत पाए जाते हैं यह हमारा है कुरूसी फार्म टाइप आप कैरोला तो हमारे समझ से यह कुरूसी फार्म को आप आसानी से समझ गए अब हम चलते हैं दूसरे टाइप की तरफ चलेंगे हम कुरूसी फार्म आप समझ गए अब हम लेते हैं दूसरा हमारा है कैरियो फिलैसियस कि दूसरा हमारा हो गया कैरियो फिलैसियस अब देखें कैरियो फिलैसियस में जाएंगे आईए देखते हैं दूसरा हम कैरियो फिलैसियस Cariophelesius तो देखें, दूसरा हमने यहां लगाया है CA से, CA कार से लिया है Cariophelesius, और इहां इसमे एकजाम पर लिया है, और D से Dyanthus, तो Dyanthus में देखेंगे तो Dyanthus में क्या होते हैं we soci adults में पांच pathals होते है और इसमें आप देखेंगे, जो pathals होंगे वो थोड़ा जो उसका नखर होता है वो छोटा होता है और नखर और उसकी जो विंग है उनमें आप देखेंगे कि 90 अंस का कोड वनता है और ये जो जैसे आप देखेंगे कि ये जो है ये सीरेटेड होता है ये सीरेटेड इस तरह से इस तरह से आप देखेंगे यह जो हमारा है क्या है सी रेटेड हैं पांच होते हैं और यह आप देखेंगे कि सी रेटेड होंगे ठीक है तो यह सी रेटेड होता है इस कैयो फिललस में हम देख रहे हैं कि जो हमारे पेटल्स हैं ये जो नखर है इसके नखर आप देखेंगे कि और जादे छोटे हो जाते हैं थोड़ा सा और इन नखरों में और इन्में आप देखेंगे कि 90 अंस का कोड़ वनता है ये हमारा है कह दिए फिलेसियस अब हम चलते हैं नेक्स्ट के तरफ नेक्स्ट हमारा है रोजैसियस रोज हमने लिखा है नेक्स्ट हमारा है रोजै रोजैसियस आप देखेंगे इसमें जो नकर होंगे वह बहुत छोटे होते हैं और इसमें जो पेटल होते हैं वह पांच या पांच से अधिक पाया जाते हैं और एक तरह से आप देखेंगे कि ये बाहर की तरफ निकले हुए होते हैं जैसे रोज में देखिएगा गुलाब क कि फूल में तो आप क्या देखोगे ये हैं और इसमें ये लगे हुए लगे हुए हैं निकले रहते हैं तो यह हमारा रोज का यानि आप देख रहें कि लिया तो मतलब कली नखर उसका काफी छोटा होता है और ये बाहर की और निकले रहते हैं तो ये है हमारा rogesias type तो ये रहा हमारा पहला पार्ट जिसमें हमने देखा कि किस तरह से ये polypetalus यानि example और इसके types को हमने देखा अब हम चलते हैं इसी के irregular types को देखते हैं polypetalus में ही irregular irregular तो इसमें आद देखेंगे irregular का मतलब ही होता है अनियमित इसमें जो चीजें पाई जाएंगी वो अनियमित होंगी तो आएए इसका एक ही प्रकार है उसको हम सार्ट में याद करने की कोशिस करते हैं irregular पापी पापी पिया याद कर लिजे irregular पापी पिया और पापी से हमारा हो जाएगा पैपी पैपी लियो पैपी लियो नैसियस पैपी लियो नैसियस टाइप तो यह देखेंगे आप कि पैपिलियो नैसियस टाइप होता है और पिया से हमने याद किया है जैसे पी है पी आप देख लिजे मतर देख लिजिए यहनी मतर अरहर से अरहर फिर आप ले लिजे सी सम तो इन सभी में चाना इस सभी में आप देखिएगा इसके फ्लावर को आप देखेगे तो यह पैपल नैसियस टाइप्स का होता है और इसमें आप देखेंगे कि यहां भी पांच प्रकार के पैटल है इसमें भी पैटल्स और नखर एक तरह से कहिए कि हम देखेंगे कि यह पांच जो हैं यह भी पिर्थकदली हैं लेकिन इर्रेगुलर हैं और पीछे का आप देखेंगे पस्च जो होता है वो काफी बड़ा होता है मतलब चौड़ा होगा बड़ा होगा यहां देखिए इ काफी बड़ा है इसी जो बड़ा रहता है इसको कहते हैं वह स्टेंडर्ड क्वालिटी है इसलिए इसका नाम स्टेंडर्ड या वैक्सिलम रखा गया है इस बात को आप ध्यार रखेंगा यह बड़ा वाला पॉर्ट वैक्सिलम या इस्टेंडर्ड का लाता है या धोजग कि अंदर लगा हुआ है इसलिए इसको यह यहां में से जानते हैं यह पाशार में अब ईसके नीचे की तरफ जाएंगे यहां नीचे वाला पोर्सन आप देखिए तो नीचे के जो दोनों एक पैटल उसमें जुड़ जाते हैं इसलिए सब्सक्राइब नीतल या कैरीना के नाम से जानते हैं इस बात को आप याद रखिएगा तो यह हमारा पैपलियो नैसियस टाइप आप पेटल है यानि यह फ्लावर है जो पी में अरहर में सीसम में और च्छाना में पहे जाता है अब हम लोग देखते हैं गैमो पेटालस गैमो पेटालस अधित तक हम लोगों ने देखा कि पाली पेटालस में पेटालस फेरी थे रेगुलर रहा इरेगुलर रहा दोनों के प्रकार और एक्जामपल को हम लोगों ने ट्रिकली और ब्रिफली समझा अब हम देखेंगे कि गैमो पेटैलस में क्या होता है हम जानते हैं कि इसमें पेटल संजुक्त होते हैं आपस में जूड़ जाते हैं इसलिए इसको हम गैमो पेटैलस क्याते हैं इसमें भी दो तरकार की होती है इसके भी दो टाइप होते हैं एक रेगुलर और दूसरा इर्र फिर हम देखेंगे और इसकी एक्जांपल क्या है फिर कुछ हम टेख्निकल टर्न को भी जानेंगे तो आए सब से पहले हम गयाम पेटालस में रेगुलर को देखते हैं रेगुलर तो रेगुलर में आप जानते हैं कुछ नियम कानून के तहर यानि ये रहेंगे तो देखें इसको साटली और विरिफली ट्रिकली कैसे याद रखेंगे वियाद कर लिजिए आप रैट केम इन फानी ट्यूब आर्मन स्लमान कें इंघ्प पित इतनी सी बात आप याद कर लेंगे रैट केम इन फनी ट्यूब फार अर्ण सलमान केम इन डीप पिट फार सन ड्यूब अन ब्रूम तो देखें रैट रैट से हमने यूज किया है रोटेस रोटेट रोटेसियस सलमान स्टोलैनम नाइग्रम सी से हमने यूज किया है कमपैनुनेट यहनि कमपैनुना और इन से इन फन्डी इन फन्डी बूली फार्म या फन्नी और ट्यूब से ट्यूबलर फार्म सन ड्यू यानि हम लोग याद करेंगे डिस्क फ्लोरेट आप सन फ्लावर और ब्रैयोफिल्लम और सियोलेट की बात करेंगे तो आईए इस ट्रिक से हम एक-एक को याद करने की कोशिश करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे रैट से रोटैसियस रोटैसियस मतलब चक्रकार इसमें आप देखेंगे कि जो करोला होगा आपस में फ्यूज तो होंगे ही होंगे चक्रकार दिखाई देता है इसलिए इसको हम रोटैसियस कहते हैं जैसे सोलैनम नाइग्रम को देखिए सोलैनम नाइग्रम तो सोलैनम नाइग्रम में आपको यही चीज दीखने को मिलेगी इसका जो करोला होता है संजुप्त होता है और रोटैसियस होता है यानि चक्राकार होता है दूसरी हम बात करेंगे केम से कमपैनुलेट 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 लैसियस टाइप यानि इसमें घंटाकार आप देखेंगे जैसे कमपैनुला जैसे कमपैनुला को देखिए आप कमपैनुला कमपैनुला में इस तरह है की चीजें आपको दिखाई देंगी अब आज आए नेक्स्ट है इन से हो जाएगा इन फंडी इन फंडी बुली फॉर्म या फॉनल सेप फॉनल शेप तो आप देखेंगे यानि कीपा कार कीप के आकार का आपको यहाँ दिखाई देगा जैसे डाई अन्थस को देखिए डाई अन्थस सारी धातूरा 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 को देखिए डीप से हमने लिया है धातूरा और पीटूनिया को लिजिए पीटूनिया तो यह इनका इन फंडी फॉली फॉर्म सेप दिखाई देता है तो यह हमारा हो गया इन्फंडी बॉली फॉर्म या फॉनल सेप यह आपको देखेंगे कि यह पीटूनिया है और धातूरा में इस तरह के प्लावर पाए जाते हैं अब आईए हम लेते हैं ट्यूब से ट्यूब से हमारा हो जाएगा ट्यूबिलर यह ट्यूबिलर फॉर्म आपको दिखाई देगा और देखेंगे कि ट्यूबिलर जो है सन ड्यू हमने यूज किया है यानि ड्यू से डिस्क फ्लोरेट डिस्क फ्लोरेट डिस्क फ्लोरेट अफ सन फ्लावर तो सनफ्लावर का जब आप qloade देखेंगे तो इसी तरह का आपको दिखाई देगा और आर्न आर्न से हमने यूज़ किया है आर्न इसको हम आर्नसेप अर्नसेप कुमभाकार भी कहते हैं तो कुमभाकार आप देखेंगे कुम्ब के आकार का यह घड़े के आकार का यह चीज दिखाई देता है जैसे ब्रूम से हमने यूज किया है ब्रायो फिल्लम तो इस तरह से हमने देखा क्या कि रेगुलर गैमोर पेटालस में यह सारी चीजें आ जाती है यानि रोटैसियस टाइप, केमपैनलेट टाइप और इनफंडीबुली फॉर्म टाइप, ट्यूबिलर और आर्लसेप अब आएए हम देखते हैं रेगुलर टाइप अब आएए हम इर्रेगुलर गैमोर पेटालस को देखते हैं इर्रेगुलर इर्रेगुलर में देखी इसको सार्टली हम कैसे याद रखेंगे बाई, बिला लेग वाला परशन, सोलर, सनी रे वाला एंटीना लएँ है, बस इसी से हमारा इसका एक्जांपल और इसके टाइप याद हो जायेगे आईए विला से हम याद करते हैं विला से हमारा हो जाएगा वाई लाइवियेट वाई लाइवियेट या वाई लिफ्ट भी इसको कह सकते हैं वाई लिफ्ड वाई लिफ्ड यानि इसको आप देखेंगे ये करोला इस तरह से अरेंज होते हैं कि लगता है कि इनके दो होट है तो इसलिए इसको हम विला या वाई लेवियेट या वाई लीव्ड कहते हैं इसका एक्जामपल देखी हमने यहां लिया है सोलर से यूज किया है जैसे वाई लीव्ड में आप देखेंगे कि जैसे आप ले लिजे साल्विया को ले लिए साल्विया है तुलिसी है इसको आप देखेंगे कि इनके जो कैरोला है वो इस तरह से अरेल्ट होते है कि लगता है कि दो होट ही इसकी अंतरगत है इसलिए इसको हम विला से साल्विया और तुलिसी को याद करेंगे अप दूसरा हम लेते हैं लेग से हम यूज करेंगे लेग यानि लिगूलेट लिगू लिगूलेट इसको हम हिंदी में द्विष्ठी लिगूलेट लिगूलेट या जिहियकार जिहिय जिहियकार जिहवा जिहवाकार यानि जीव के आकार का आप देखेंगे उपर का जो है थोड़ा सा चोड़ा होगा जीव के आकार का होगा नीचे थोड़ा सा छोटा होगा तो इस तरह से लिगुलेट होता है और ये क्या है लेक से हमने यहां लिखे लिखा है सन रे यानि सन फ्लावर का सन फ्लावर का क्या हो जाएगा रे फ्लोरेट अब ही उपर में आपने देखा था कि डिस्क फ्लोरेट था ये रे फ्लोरेट है याद रखियेगा रे फ्लोरेट को जब आप देखेंगे तो वो जीवाकार जीव के आकार का आप देखेंगे पीछे क हमने यूज किया है person हमारा is equal to हो जाएगा personate personate type या इसी को mask type भी कहते है तो इसका हमने देखे लिखा है antenna से यानि antirinum antirinum तो इसको आप देखेंगे कि इसके अंतरकत जो है ये काफी होट जो है जो बाई लिप्ट होते है काफी नजदिक आते हैं काफी close हो जाते हैं जो इससे set जाते हैं एक तरह से ये कहें कि ये by alleviate का ही एक type होता है लेकिन जब काफी closer हो जाते हैं तो ये जो है personate लगता है कि कुछ नी ढाकी हुई है यानि personate type या mask type कहलाते हैं तो ये रहा हमारा करोला का polypetelles, gamopetelles का regular और irregular type अब हम लोग इससे related कुछ terms को जानने की कोशिस करते हैं जो काफी महत्तपूर है और इस पर कई बार question पूछे गए है सबसे पहली बात हम करेंगे पेरियन्थ पेरियन्थ क्या है क्या चीज़ है यानि परिदल पूंज आप देखें नाम से ही देख रहा है परिदल पूंज यानि बाहर बाहर इसमें क्या होता है आदिकतर जो एक वीज़िपत्री है जो प्लांट्स है उनको आप देखेंगे जो इनके दल होते है ये प्राया जो है यूनाइटेड होते है लेकिन इसमें क्या होता है मतलब अलग अलग दिखाई देते हैं लेकिन ये क्या होता है ये दलपुंज यानि कैलिक्स और करोला इसमें क्या करते हैं आपस में कंज्वाइंट हो जाते हैं जुड़ जाते हैं प्राया जायतर पौधों में ये अलग-अलग होते हैं पिर्थक-पिर्थक होते हैं लेकिन जैसे प्राया एक बीच-पत्री होती है जिसे हम पेरियंत कहते हैं यानि परिदल पुंज कहते हैं और इसका जो यूनिट होगा उसको टेपल कहते हैं यानि टेपल तो जिस तरह से हमने कैलिक्स में सेपल देखा था करूला में पेटल देखा था उसकी यूनिट इसी तरह से पेरियंत की यूनिट क्या हो और यह काफी आकरशक होते हैं और आकरशक मतलब हो करके क्यूड मोटवंगों को आपनी तरफ एकरसित करते हैं अब हम यह देखेंगे कि यह पेरियंत भी जो है टेपल के आधार पे कई प्रकार का हो जाता है कई रूपों में कन्वर्ट हो जाता है इन टेक्निकल टर्म को हम जानेंगे, सबसे पहले हम बात करते हैं, पेटलोयट की, यानि दलाव, इसमें क्या होता है, कैरोला और कैलिक्स आपस में इस तरह से जुड़ जाते हैं, जुड़ने के कांड जो आकरिती बनती है, वो बहुत ही चमकीली और भड़कीली आकरशक होती है, तो इसे हम दलाव कह कहते हैं, या पेटलोयट कहते हैं, इस बात को याद रखिएगा, जैसे गुल मोहर में आप देखिएगा, तो गुल मोहर में ये काफी आकरशक होता है, दूसरा सब्द है हमारा लाडिक्यूल, तो इसमें क्या होता है, जैसे गेहूं में देखिए आप, गेहूं, तो लिए इसको हम लाडिक्यूल कहते हैं इसे गेहूं में आप देखिए अब नेक्स्ट तर्म हमारा है पॉलीफिलस या एपो टेपैलस वेरी इंपर्टन पॉलीफिलस या एपो टेपैलस इसमें आप देखेंगे कि आला गलक तो दिखाई देते हैं यह टेपल जो है एपो पाल्यफिल्यस कहते हैं यह आलाग-अलग तो दिखाई देते हैं लेकिन यह परियंथम peripher adds जाएसे आप देखिए गाएलियम उसनвор χर्म टाइक more जाठीए कि आप डेकिए एलिव Alm 60 दम्ने क्या होता है कैरोला और गएलिक्स का जो आपस में adjust यानि फिरियंत काई जो ये टाइप है, ये प्रथक-प्रथक ही दिखाई देते हैं आपको, तो जिससे लहसून, लहसून को आप देखिए, ये इसी तरह का यानि पालिफिलस या एपो टेपैलस के नाम से यह जाना जाता है, अब हम आते हैं, गैमो फिलस, यानि मिल जाएं, या इसी को Sintepalas के नाम से भी याद रखते हैं ये क्या होता है बिल्कुल आपस में जूड जाते हैं यानि अला गलग दिखाई नहीं देते हैं जैसे AELIEM SIPPA में देखिए AELIEM AELIEM SIPPA यानि प्याज जिसको कहते हैं तो इसमें आप देखेंगे कि यह गैमो, फिल्लस या सिंटेपलस टाइप होता है और पाली फिल्लस या एपो टेपलस टाइप जो है लहसून में या एलियम, सैटिवम में होता है तो यह रहा ब्रीफ डिस्क्रिप्टर बाउट कैरोला और इसके प्रकार, इसके एक्जामपल और इससे रिलेटेट कुछ टाम्स के बारे में हमने बाते की मुझे उम्मीद है कि यह लिक्षर आपको पसंद आया होगा अगर इस चैनल पर आप नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट करना बिलकुल भूलें क्योंकि आपका सब्सक्राइब आपका लाइक आपका कमेंट हमें मौरल सपोर्ट प्रोवाइड करा